हेलो बच्चो कैसे हैं आप सभी I hope you all are fine तो आज के इस वीडियो में हम लोग solve करेंगे Chapter 2 Polynomials Exercise 2.3 का question number 3 Question number 3 है obtain all other zeros of 3x to the power 4 plus 6x cube minus 2x square minus 10x minus 5 if two of its zeros are root 5 by 3 and minus root 5 by 3 इसके two zeros आपको दिये हुए हैं और आपको इसके other zeros find करने हैं अब जैसा कि आप देख सकते हैं कि यह जो हमारा polynomial है यह यहाँ पर polynomial में variable की जो maximum power है वो कितनी है 4 है है ना यह aquatic polynomial है यानि यहाँ पर देख सकते हैं polynomial हमारा x है और x की maximum power यानि degree of the polynomial 4 है यानि यहाँ पर इसके total 4 roots होंगे है ना यहाँ पर इसके कितने roots होंगे 4 roots होंगे उसमें से आपको यह 2 roots दे दिये होए हैं और बाकी के 2 roots हमको find करने हैं ओके तो हमारे पास कितने roots होने चाहिए total 4 होने चाहिए दो आपको दिये हुए है और 2 हमको find करना है ओके तो यहाँ पर हम लोग क्या करेंगे यह जो आपको polynomial दिया हुआ है तो इसके जो दो रूट्स दिये हुए है जिरो यानि रूट्स है दो रूट्स दिये हुए है तो x is equal to यह रूट्स है यानि यह उसका solution है तो यहाँ पर क्या लिखेंगे हम लोग solution में here x is equal to root 5 by 3 and x is equal to minus root 5 by 3 are two of its zeros two of its zeros है two of the zeros of the given polynomial two of its zeros किसके zeros है इस polynomial के okay so x minus root 5 by 3 जब आप इसको यहाँ पर x is equal to root 5 by 3 है आप इसको यहाँ पर ले जाओगे तो यह हो जागा x minus root 5 by 3 okay और यहाँ यहाँ पर minus root 5 by 3 को यहाँ पर ले जाओगे तो जाएगा x plus root 5 by 3 है ना यहाँ पर क्या बच जाएगा 0 देखो root 5 by 3 जब यहाँ जाएगा तो हो जाएगा minus root 5 by 3 यहाँ क्या बच गे तो हम लिखेंगे, so x minus root 5 by 3 and x plus root 5 by 3, है ना, x minus root 5 by 3 and x plus root 5 by 3 are 2 of its factor, ये इसके दो factor होगे, are 2 of its factor, जब एक factor आता है, जब cubic polynomial के हम लोग बात करते हैं, जब cubic polynomial को solve करते हैं, तो हम लोग क्या करते हैं, कोई 1 factor, 0 दिया रहता है, अगर ये cubic polynomial होताँ, गर 1 0 दिया रहता, तो हम लेते हैं, जैसे x is equal to 2, ये 0 है, तो हम x minus 2 से इस polynomial को divide कर देते हैं, हमारे पास answer आ जाता, लेकिन यहा करेंगे इस से डिवाइट करेंगे इस से डिवाइट करें बारी बारी से डिवाइट करें क्या करें तो हम क्या करेंगे यहां पे इन चीजों को सिंपल करने के लिए इन दोनों का हम प्रोड़क्ट ले लेते हैं याने हम क्या करेंगे x minus root 5 by 3 और x plus root 5 by 3 ये इसके दो factor है तो जो इनका product आएगा वो भी क्या करेगा? वो इसको divide कर पाएगा factor क्या होता है? किसी भी number का factor वो number होता है जो उसको पुरा completely divide कर सके है ना? जैसे मैं example देती हूं 18 का 18 है अब 18 का अगर 8 factor 2 है है ना? और 8 factor 3 है तो ये किससे divide हो पाएगा? 2 से भी divide हो पाएगा 3 से भी divide हो पाएगा और इसका एक और factor है क्योंकि 18 को हम च्या लिख सकते है 2 into 3 into अब यहाँ पर कौन सा number आगा ये हमको नहीं पता है तो हम क्या करेंगे? इन दोनों को multiply कर देंगे 2 3 जा 6 और उस 6 से अगर हम लोग है ना इससे अलग divide करेंगे इससे अच्छा हम क्या करते है? इन दोनों को multiply कर देते हैं तो 2 3 जा क्या आ जाते है हमारा? 6 आ जाते है 2 3 जा क्या आ जाते है 6 अगर मैं 6 से इस 18 को divide कर दूँ तो मेरा यहाँ पर result क्या आ जाएगा? यहाँ पर मेरी identity लग जाएगी A माइनस B, A प्लस B या A प्लस B, A माइनस B बोल सकते हैं यह इसका solution क्या होता है? यह होता है A square माइनस B square similarly X प्लस रूट 5 बाइ 3 इन्टू X माइनस रूट 5 बाइ 3 है तो इसका solution क्या हो जाएगा? X square माइनस root 5 बाइ 3 का square तो X square माइनस root 5 बाइ 3 इन्टू root 5 बाइ 3 जब भी root रूट आपा से multiply होते हैं तो क्या होता है? root का sign हट जाता है यहाँ पर आ जाएगा 5 बाइ 3 तो X square माइनस 5 बाइ 3 यहाँ पर यह आ जाएगा तो यहाँ पर हम लिखेंगे X square माइनस 5 बाइ 3 X square माइनस 5 बाइ 3 जाएगे से क्या करेंगे इस polynomial को divide करते हैं इस तेहाँ लिखती हूँ मैं X square में यह आप दो अलग अलग ले रहें के बज़ाए मैं क्या ले लेती हूँ X square माइनस 5 बाइ 3 is a factor of this given polynomial is a factor of आपका क्या polynomial था 3 X to the power 4 plus 6 X cube minus 2 X square minus 10 X minus 5 याने अब हम क्या करेंगे इस X square minus 5 by 3 से इसको divide करेंगे तो चलिए divide करने का rule मैंने आपको पहले ही बताया है हम division algorithm को करा जो rules है उसको use करेंगे तो मैं यह ले ले लेती हूँ polynomial 3 X to the power 4 plus 6 X cube minus 2 X square minus 10 X minus 5 ये dividend हो गया divisor मेरा क्या जागा X square minus 5 by 3 इससे मुझे इसे divide करना है तो अब क्या करूंगी मैं यहाँ पे ये जो dividend का first term है dividend का first term क्या है 3 X to the power 4 इसको divisor के first term याने X square से divide करूंगी तो यहाँ पे मैं ये रफर कर लेती हूँ जब हम 3 X to the power 4 को X square से divide करते हैं तो ये X square है न और यहाँ पे 4 है कैंसे लोग के 2 आ गया तो 3 X square का जब हम लोग X square minus 5 by 3 से multiply करेंगे तो क्या हो जाएगा 3 X square into X square हो जाता है 3 X to the power 4 minus 3 X square into 5 by 3 अप multiply करोगे तो 3 3 cancer कितना हैगा 5 X square यहाँ क्या जाएगा 5 X square तो मैं यहाँ पे ले लेती हूँ 3 X to the power 4 minus 5 X square यहाँ लिख जाते हैं 3 X to the power 4 minus 5 X square यह X square वाला term है तो उसको हम लोग X square वाले term के ही नीचे लेंगे अब इस polynomial में से हम लोग इस polynomial को subtract कर रहे हैं तो यह जो नीचे वाला polynomial है इसके सामने में जो sign है वो change हो जाएगा यह plus है तो minus हो जाएगा और यह minus है तो अब यह plus हो जाएगा अब क्या होगा यह 3 X to the power 4 और minus 3 X to the power 4 यह क्या हो जाएगा cancel हो जाएगा यहाँ से आ जाएगा यह 6 X cube plus 5 X square में से minus 2 X square जाएगा तो क्या बचेगा plus 3 X square यहाँ से आगा minus 10 X यहां से minus 5 है नहीं जो भी बच्चे वो टर्म से वो हम यहां लिख लेते हैं फिर से हम लोग क्या करेंगे यह जो मेरा नया dividend है इसके first term को यह diviser के first term याने x square से divide करेंगे तो अब मैं 6x cube को x square से divide करती हूँ तो यहां पर यह x square और यहां से 3 में से 2x कर जाएगा बचेगा 1x याने 6x यह हो गया मेरा quotient यहां ले लेती हूँ plus 6x अब इस 6x का में ही diviser याने x square minus 5 by 3 से multiply करूँगी तो 6x into x square minus 5 by 3 ओके तो 6x का x square से multiply होगा तो क्या हैगा 6x cube ओके x into x square हो गया x cube minus 6x का 5 by 3 से multiply होगा तो 3 1 जा 3 3 2 जा 6 याने यहां गया 2x into 5 कितना होता है 10x याने यहां पर आगया 10x और यह minus तो पहले से था तो मैं इसे यहां से हटा देती हूँ यहां आपका आगया 6x cube minus 10x इसे मैं यहां पर लिश देती हूँ 6x cube minus 10x फिर से हम इस polynomial में से इस polynomial को minus कर रहे है तो इनके sign क्या हो जाएंगे चेंज हो जाएंगे यह positive है तो अब हो जाएगा negative यह negative है तो क्या हो जाएगा positive अब यह plus 6x cube और minus 6x cube क्या हो जाएगा cancel हो जाएगा यहां से आजाएगा मेरे 3x square minus 10x और plus 10x भी क्या हो जाएगा cancel हो जाएगा और यहां से क्या जाएगा minus 5 अगें ये मेरा फिर से नया dividend है फिर इसके पहले term को diviser के पहले term से divide करेंगे तो 3x square को जब मैं x square से divide करूंगी तो मुझे यहाँ पर क्या मिलेगा यह x square x square cancel यहाँ आगया 3 तो यहाँ मैं लिख देती हूँ plus 3 अब इस 3 का फिर हम x square minus 5 by 3 से multiply करेंगे तो 3 into x square minus 5 by 3 तो यह कितना हो जागा 3 into x square हो गया 3 x square minus 3 into 5 by 3 3 3 cancel तो यहाँ क्या बढ़ जागा only 5 तो यहाँ आजागा 3 x square minus 5 यहाँ लिख दूंगी मैं 3 x square minus 5 फिर से इस polynomial में से इस polynomial को minus कर रहे है तो इनका यह जो sign है वो change हो जाएगा यह plus के बदले minus यह minus के बदले plus plus 3 x square and minus 3 x square cancel हो गया minus 5 and plus 5 भी cancel हो गया यह रिमेंडर हमारा क्या आ गया 0 आ गया रिमेंडर 0 आ गया यह तो हमारा confirm थे कि इसका factor है और वो हम पहले से भी लेके चल रहे थे अब हम क्या करेंगे यहाँ पी यह dividend is equal to क्या होता है diviser into quotient plus remainder इस form में हम लोग लिखते हैं तो अब उस form में हम लोग ले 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 लेते हैं यह रफ़र्क में हटा देती हूं यहां से तो as we know that कि dividend is equal to होता है diviser into quotient plus remainder है यह हम लोग लेके चलते हैं relation तो यहाँ पर इस case में हम लोग क्या करेंगे हमारे dividend के 3x to the power 4 plus 6x cube minus 2x square है यहाँ पर मैं solve कर रही हूं तो यहाँ पर मैं ले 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 हूं इसे 3x to the power 4 plus 6x cube minus 2x square minus 10x minus 5 is equal to divisor क्या है x square minus 5 by 3 x square minus 5 by 3 into quotient क्या है हमारा 3x square plus 6x plus 3 plus remainder हमारा है 0 तो 0 अब plus minus करों कोई साथ नहीं पढ़ता तो इसको मैं यहाँ से हटा दे रही हूं अब यह तो हमारा x square minus 5 by 3 यानि क्या हो जाएगा यहाँ पर इसके 2 roots थे root 5 by 3 है minus root 5 by 3 है तो हमको known है बट अब यहां से हम लोग बाकी के 2 roots निकाल सकते हैं क्योंकि आप देख सकते हैं कि अब यह जो है factorize होके यह एक quadratic equation बन चुका है और quadratic equation के zeros हम लोग splitting the middle term इससे हम लोग find कर लेते हैं तो अब मैं वही method use करने चाहरी हूं यह तो मेरा as it is rag x square minus 5 by 3 है ना और यह हो जागा मेरा 3 x square plus 6 x plus 3 कैसे हम middle term को split करना है तो हमें ऐसे दो numbers चाहिए जिनका sum कितना होना चाहिए sum होना चाहिए 6 sum क्या होना चाहिए 6 middle term के बराबर and product कितना होना चाहिए यह जो यह 3 और यह 3 इनके product के बराबर है ना product कितना होना चाहिए multiply करने पर कितना होना चाहिए 3 3 is a 9 ओके तो अब हम ऐसे दो number चाहिए जिनका sum 6 और product 9 आना चाहिए तो 3 and 3 ले लिजिए तो यह हो जाएगा 3 x square plus 3 x plus 3 x 6 x हुआ plus 3 इसको बस middle term को split करना बाकी किसे को हाथ भी नहीं लगाना है आपको यह 4 term है तो यह 2 और 2 के group बन गए इन दोनों में से क्या common आ जाएगा इन दोनों में से 3 x common ले ले लेते हैं तो यहां बच जाएगा x plus 1 और यहां से भी क्या common ले लेते हैं 3 ओके तो यहां से भी x plus 1 बच जाएगा ओके अब यह 4 जो terms थे अब यह 2 terms में आ गये है ना दो terms मे से भी आप क्या comment ले सकते हो इन दोनों ठम्स में आप धेख सकते हैं x 1 इसके पास भी है और x 1 इसके पास भी है तो यहां से भी आप x 1 as a common factor बाहर निकाल लो तो यहां का 3x प्लस यहां का 3 यहां गया ओके तो यह हो गया हमारा x 5 3 या निया कि यह था हमारा x plus root 5 by 3 और x minus root 5 by 3 इसी के form में था ना जिसको multiply करके यहां लाएते हैं वापस उसको हमने वैसा कर दिया ओके तो इसके 2 root से सबको 0 के equal दो तो यहां से 2 root से हमारे आगे x is equal to minus root 5 by 3 x is equal to root 5 by 3 जब इन दोनों को 0 के equal रखोगे अब x plus 1 को 0 के equal होगे तो x की value क्या जाएगी x is equal to minus 1 यह एक root आ गया हमारा यहां पर एक root आ गया x is equal to minus 1 यह तो तो आपको already given था question में ही यह हमारा तीसरा root आ गया one two two roots दिये होए थे तीसरा हमारा आ गया चौथा इसको 0 के equal देके बनाएंगे हम लोग तो तो 3x plus 3 को 0 के equal लेकर चलते हैं तो 3x is equal to minus 3 तो x is equal to minus 3 upon 3 यह cancel यहां पर आ गया minus 1 so x is equal to minus 1 this is the fourth root of the given quadratic polynomial आप यहां देख सकते हैं कि यह दो रूट सो आपके पहले से दिये हुए हैं और बाकी के दूरूट समने यहां पर फाइं कर लिए हैं तो यह हमारा question number 3 solve हो गया question number 4 solve करते हैं next video में